हेलो एवरीवन, आप सभी को नमस्कार। अध्यापक भर्ती परीक्षा चार पाँच फरवरी को आयोजित नहीं होगी। कहने का मतलब ये है कि हम बहुत दिनों से परेशान हो रहे थे कि एग्ज़ाम कब होगा, कोई अपडेट नहीं है, अभी विज्ञप्ति नहीं आई है। तो इसका उपेन्द्र यादव ने बिल्कुल ट्वीट करके बोला है कि चार पाँच फरवरी को एग्ज़ाम आपका कंडक्ट नहीं होगा। ये आप देख सकते हैं, उपेन्द्र यादव जो बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष हैं, इनकी ज़्यादातर बात सच होती है, यानी कि 99 परसेंट ये वही बात करते हैं जिनका इन्हें अच्छे से, यानी कि आगे से बहुत अच्छे से रिप्लाई मिला हो। लेवल टू में पदों की संख्या बढ़ेगी। फिलहाल इन्होंने कहा है कि 1500 पद इसमें बढ़ाए जाएंगे, साढ़े चार हज़ार पद बाद में बढ़ाए जाएंगे, यानी कि ये उसके लिए भी कुछ ना कुछ प्रयास करेंगे बढ़वाने के लिए। फिलहाल सरकार जो है अभी तैयार नहीं है, अभी उसकी मंशा नहीं है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की। कुल मिला के सरकार जानबूझ के ये चीज़ कर रही है। लगता है कि सरकार नहीं चाहती है कि रीट का एग्ज़ाम, ये 3rd grade पात्रता का एक, 3rd grade अध्यापक भर्ती परीक्षा का एग्ज़ाम समय पे हो। दूसरी बात ये कि अब एग्ज़ाम कितना आगे जा सकता है, तो यहाँ से फरवरी से आ, दो चीज़ें हो सकती है। फरवरी एंड एंड या मार्च फर्स्ट वीक में, ज़्यादा लंबा अगर सरकार की मंशा सही है, वो एग्ज़ाम को लेकर प्रतिबद्ध है, तो वो मार्च के फर्स्ट वीक तक ही आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी। अदरवाइज़ अगर वो बिल्कुल सीरियस नहीं है, इसका मतलब ये है कि आपकी जो ज्वाइनिंग है वो दिसंबर तक जाएगी, यानी कि एग्ज़ाम भी बहुत लेट होगा। अप्रैल मई, मई मान के चले आप, अप्रैल मई मान के चले कि एग्ज़ाम इतना ज़्यादा लेट हो सकता है। अगर सरकार नहीं चाहती है लेट करना तो आपका एग्ज़ाम फरवरी एंड या मार्च के फर्स्ट वीक में होगा। Thank you very much.